ये वीडियो में मैं जितने डॉक्यूमेंट आपको बता रहा हूँ तो डेफिनेटली निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट चांसेस है कि आपको जापान का टूरिस्ट वीज़ा मिल जाएगा। Hello guys, welcome back to my YouTube channel और आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है जिसका नाम है Yatri Director. तो एक और नई वीडियो लेके मैं आ गया हूँ जिसका थंबनेल और स्टार्टिंग का इंट्रो आप लोगों ने देख ही लिया है। जापान का टूरिस्ट वीज़ा एकदम ईजी है, इतना कोई टेंशन वाला डॉक्यूमेंटेशन लिस्ट नहीं है। अगर आप यही लिस्ट फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आपको मिल जाएगा जापान का स्टिकर वीज़ा, जो दिखने में भी बहुत ही अच्छा है, कूल है। तो वीडियो में ज़्यादा देर ना करते हुए हम स्टार्ट करते हैं डॉक्यूमेंटेशन, कौन सी कौन सी चीज़ आपको चाहिए। तो सीधा जाते हैं वी एफ एस ग्लोबल की साइट पे। वहाँ पे हमें जाना है temporary visitor visa for sightseeing without guarantor. अगर आपके पास कोई गारंटर है तो आप वहाँ जा सकते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ the Indian के पास गारंटर नहीं है। तो मैं क्लिक करता हूँ, उसमें दिखाई देता है कि this visa allowed people to visit Japan for holidays और recreation for a stay up to ninety days. फिर जाते हैं वीज़ा फ़ी। वीज़ा फ़ी सबसे बेस्ट चीज़ जापान की मुझे यही लगती है कि फाइव हंड्रेड रुपीज़ सिर्फ वीज़ा फ़ी है। जो भी वो लोग वीज़ा देते हैं, सिंगल मल्टी डिपेंड आपको कौन सी कैटेगरी में आप अप्लाई करते हो, लेकिन मोस्ट ऑफ the case देखा गया है फाइव हंड्रेड ही वो लोग चार्ज करते हैं। और सबसे मेन चीज़ उनकी ये है, कोई कंट्री की ये नहीं है कि ये लोग वीज़ा फ़ीस, अगर आपका वीज़ा रिजेक्ट होता है तो वो रिफ़ंड कर देते हैं, पासपोर्ट के साथ ही आपको मिल जाता है, यानी एक रुपया वो आपके पास नहीं लेंगे, आपके पास से ज़्यादा नहीं लेंगे। इसमें क्लियरली मेंशन है कि visa fees is refunded only if the visa is not approve by consulate. यानी अगर आप डायरेक्ट एम्बेसी जाते हो तो फाइव हंड्रेड लेते हैं और V F S global through जाते हो तो एट हंड्रेड नाइन हंड्रेड के अकॉर्डिंग जो जी एस टी वगैरह लगता है वो चार्ज काटने के बाद एट हंड्रेड या नाइन हंड्रेड दोनों में से कुछ भी हो सकता है। इसमें कुरियर चार्ज एक्स्ट्रा है, ऐड नहीं है। जैसे कि कोई भी वीज़ा लेने के लिए सबसे पहले मैंडेटरी है पासपोर्ट, ठीक है। आप वीज़ा लोगे किसके ऊपर, तो पासपोर्ट सबसे पहली चीज़ है। उसमें एटलीस्ट दो या तीन ब्लैंक पेज होने चाहिए। मैं बोलता हूँ तीन ब्लैंक पेज रखो, क्योंकि एक पे तो स्टिकर आ जाएगा तो ऑफिसर कहाँ स्टैंप लगाया था, दो रहेंगे तो अच्छा है। उसके बाद आता है फ़ोटोज़, तो फ़ोटो की साइज़ भी लाइक दो बाई दो इंच, दो बाई टू इंच है। फिर छः महीने से पुराना नहीं होना चाहिए आपका फ़ोटो। और मेन चीज़ सेम सेंजन की तरह ही है, जब मोस्ट ऑफ the visa में देखा गया कि सेम रेशियो ही रहता है, seventy to eighty percent face visible होना चाहिए विथ प्रॉपर वाइट बैकग्राउंड।
और कलर होना चाहिए, ब्लैक एंड वाइट मत भेज देना, जोक्स अपार्ट। और पेपर की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, लाइक मैट फिनिशिंग हो या ग्लोसी हो चलेगा। उसके बाद आता है visa form. Visa form as usual एकदम ईजी है, कोई इतना एज टेंशन वाला नहीं है, कोई डिटेल ऐसी नहीं होगी कि आपको बाहर से लानी पड़े। सीधी सिंपल आप ही के ट्रैवल प्लान के अकॉर्डिंग आपसे पूछा जाएगा, वो सब है। अगर नहीं पता है चल रहा है वीज़ा ये फॉर्म भरने के लिए तो आप कमेंट में लिख दीजिए, मैं एक डेमो फॉर्म आपको भर के वीडियो बना दूंगा आपके लिए। कोई भी वीज़ा हम जब भी अप्लाई करते हैं कवरिंग लेटर आता है कि कवरिंग लेटर में आपके बारे में सब कुछ मेंशन होता है। मैं हर एक वीज़ा की इन्फॉर्मेशन वाले वीडियो में बताता हूँ कि कवरिंग लेटर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसका एक डेमो ऑलरेडी आपको गूगल पे मिल जाएगा, बहुत सारे लोगों ने वैसे भी बना रखा है, तो मैं उसके डिटेल में नहीं जाऊँगा क्या क्या है। हर बार मैं आपको यही चीज़ बताता हूँ कवरिंग लेटर के अंदर क्या क्या होता है। इसके बाद आता है डिटेल आइटेनरी। जैसे कि मैंने पहले बताया मिनी आइटेनरी, अभी डिटेल आइटेनरी होती है कि आप पाँच दिन जा रहे हो, ठीक है, टोक्यो, तो टोक्यो में पाँच दिन आप क्या करने वाला हो वो डिटेल में आपको सब कुछ बताना पड़ता है कि मैं म्यूजियम जाऊंगा, मैं टोक्यो टावर जाऊंगा, कहाँ कहाँ आप जाने वाले हो, वो सारी चीज़ मेंशन कर दो। फिर इसके बाद आता है confirm travel booking. Confirm travel booking यानी कि आपकी फ़्लाइट टिकट हो गई, होटल बुकिंग हो गया, ये सब कंफर्म लगा दो तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि जो भी ऑफिसर होगा वो देखेगा, फाइल देखेगा कि आपका कंफर्म सब कुछ है, जाने आने की रिटर्न टिकट हो गई, होटल बुकिंग हो गया, सारे जितने भी वाउचर आपने वहाँ की एक्टिविटीज़ बुक करवा रखी है तो वो भी आप मेंशन कर दीजिए इसी के अंदर। इसके बाद आता है फाइनेंशियल कैपेबिलिटी, यानी फाइनेंशियली आप कैपेबल हो वहाँ जाने के लिए, ये चेक करने के लिए मेन चीज़ दो चीज़ है इसके अंदर, दो डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए ये कैटेगरी के। एक तो I T R हो गया, लास्ट लास्ट दो साल का आप I T R लगा दीजिए। उसके बाद आता है three month of bank statement, आपका लास्ट थ्री मंथ का बैंक स्टेटमेंट लगा दीजिए विथ मैनेजर की साइन एंड स्टैम्प के साथ। इसके बाद अभी है लीव सैंक्शन फॉर एम्प्लॉय। अगर आप एम्प्लॉय हो, अगर आप सैलरीड पर्सन हो तो जो I T R मैंने बताया उसके साथ आपकी सैलरी स्लिप भी जोड़ दीजिए लास्ट थ्री मंथ की, और प्राइवेट बैंक स्टेटमेंट यानी सेविंग्स अकाउंट वाला हो वो भी रख दीजिए, और सैलरीड अकाउंट वाला स्टेटमेंट हो वो भी मेंशन कर दीजिए। और जो आपकी सैंक्शन हुई है हॉलीडेज़ की जो छुट्टी है उसका जो लेटर रहता है वो भी आप लगा दीजिए कि सो एंड सो डेट से मैं ये कंपनी ने सो एंड सो कंपनी ने मुझे हॉलीडे के लिए मुझे जाने के लिए परमिशन दी है, तो एक अच्छा इंप्रेशन क्रिएट होगा।
अभी आता है मेन चीज़ कि अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो या मेरी तरह हो, फ्रीलांसर हो या कोई भी हो, तो आप कवरिंग लेटर में तो मेंशन कर ही रहे हो, लेकिन अभी आ, आपकी कंपनी या फ्रीलांसर हो तो आप खुद का ही लगा दीजिए। ऐसा ज़रूरी नहीं कि सैलरी स्लिप लगानी ही है। सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो आप मेंशन कर दीजिए कवरिंग लेटर में कि I am a self employed photographer, video editor या जो भी आपको वो मेंशन कर दीजिए। उसके बाद आता है अगर आप कंपनी के ऑनर हो, जैसे कि मेरी एक खुद की कंपनी है तो मैं कंपनी के सारे डॉक्यूमेंट लगाऊंगा, जो भी डीड वगैरह होती है, पार्टनरशिप डीड है या जो भी है, प्रोपराइटर हो, सोलो प्रोपराइटर है, सोलो पार्टनर जो भी है, आप मेंशन कर दीजिए। और कंपनी के रजिस्टर पेपर लग, लगा दीजिए या जी एस टी सर्टिफिकेट जो आता है वो भी आप मेंशन कर दीजिए, वो उसके भी एक कॉपी लगा दीजिए। फिर कंपनी का बैंक स्टेटमेंट यानी करंट अकाउंट हो है तो वो ऐड कर दीजिए विथ स्टैंपिंग, मैनेजर के साइन और सिग्नेचर के साथ। इनकम टैक्स रिटर्न भी कंपनी का अलग फाइल होता है तो आप लेके जाओ और वो भी फाइल करो। जैसे कि इसमें बताया गया है कि if the applicant is owner of company, तो मैंने पहले ही बता दिया कि उसकी पार्टनरशिप डीड होती है हमारे इंडिया में, जो रजिस्टर करते हैं वो ग्रीन कलर का पेपर होता है, लीगल पेपर, उसके अंदर सब मेंशन रहता है, वो आप लेके जाओ, उसकी जेरोक्स लगा दो, बात हो गई ख़त्म। उसके बाद आता है कि अगर आप स्टूडेंट हो तो उस केस में आप अपने पेरेंट्स या जो आपको स्पॉन्सर कर रहा है ट्रिप के लिए उसके सारे डॉक्यूमेंट्स जो वो पहले मैंने बताए वही सब ऐड कर लो। बैंक स्टेटमेंट हो गया, इनकम टैक्स रिटर्न हो गया, और एक लेटर, अगर आप माइनर हो तो एक लेटर लगेगा कि भाई आपके पेरेंट्स आपको जाने के लिए परमिशन दे रहे हैं और वही स्पॉन्सर कर रहे हैं या जो बंदा स्पॉन्सर कर रहा है उनका नाम और उनके सिग्नेचर वाला एक फॉर्म रहता है, वो आपको फिलअप करके देना पड़ेगा। अभी मेन चीज़ आती है कि लाइक आपको कोई वहाँ का बंदा स्पॉन्सर कर रहा है जो जापान में रह रहा है, ठीक है, तो वो आ जाएगा गारंटर में, क्योंकि वो एक गारंटर बन रहा है, तो उसके लिए एक डॉक्यूमेंट ही अलग होते हैं मेरे हिसाब से, वो भी मैं चेक कर लेता हूँ कितने कॉमन कॉमन डॉक्यूमेंट है वो भी मैं चेक कर लूँगा। अभी एक सेकंड, अभी जो गारंटर है ना उसके लिए एक प्रॉपर इनविटेशन लेटर होता है, वहाँ से आता है प्रॉपर स्टैंपिंग के साथ। वहाँ जैसे हमारे इंडिया में नोटरी वगैरह करते हैं, वहाँ के लॉयर से वो लोग इनविटेशन लेटर बनवाते हैं, वो आपको भेजते हैं यहाँ पे वाया कुरियर, तो आप वो ऐड कर दीजिए। और कितने दिन रहना है वो सारी डिटेल उसी में मेंशन होती है। अभी जो गारंटर है उसके भी सारी डिटेल चाहिए, जैसे कि वो वहाँ क्या कर रहा है, जो कौन सी जॉब करता है, बिजनेसमैन है, क्या करता है, तो उसकी सारी बैंक स्टेटमेंट से लेके इनकम टैक्स रिटर्न, वहाँ का जो भी टैक्सेशन होता है वो चाहिए। उसका पासपोर्ट का फर्स्ट और लास्ट पेज चाहिए। अगर वो जापानीज़ है तो उसका जापान का पासपोर्ट चाहिए, यानी आगे और पीछे का।
या तो वो सिर्फ पी आर हो चुका है तो रेसिडेंस कार्ड जो उसका आया है वो आप मंगवा लीजिए, आगे और पीछे का स्कैन कॉपी, और वो आप ऐड कर दीजिए। फिर जो बंदा है या अगर शायद किसी की गर्लफ्रेंड होती है होगी तो proof of relationship with guarantor वो आप मेंशन कर दीजिए कवरिंग लेटर में, या उसके लेटर में भी वो वहाँ से मेंशन करके देंगे तो भी चलेगा। तो गाइस बस इतने ही डॉक्यूमेंट है जापान वीज़ा के लिए, और इतने और कोई ख़ास डॉक्यूमेंट नहीं है कि लाइक प्रॉपर्टी की लिस्ट वगैरह, ये कुछ रखने की ज़रूरत नहीं है। मैंने जितना बताया उतने ही डॉक्यूमेंट लीजिए, आपके निन्यानवे पॉइंट नौ नौ परसेंट visa sure है। क्योंकि इतने अभी ज़ीरो पॉइंट वन मैंने क्यों नहीं बोला, हंड्रेड क्यों नहीं बोला, रीज़न है कि डिपेंड आपने कितनी बार अप्लाई किया है वो भी एक इम्पैक्ट करता है। अभी आप तीन चार बार अप्लाई कर चुके हो और रिजेक्ट हो चुका है, या तो आपकी ट्रैवल हिस्ट्री ही नहीं है। सब कुछ मैटर करता है, सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट और ये डॉक्यूमेंट ही मैटर नहीं करता है, बहुत कुछ मैटर और भी करता है। तो मैंने जो बताया आप उतने ही डॉक्यूमेंट रखिए तो डेफिनेटली आपका वीज़ा आ जाएगा। और प्रोसेसिंग टाइम इन लोगों का मिनिमम टेन वर्किंग डेज लिखा है, मैं बात कर रहा हूँ मुंबई के लिए। और इसी के साथ अगर आप इतने ही डॉक्यूमेंट लेके जाओगे एम्बेसी या वी एफ एस तो डेफिनेटली आपको दस या बारह दिन बाद आपके पासपोर्ट में अच्छा सा वीज़ा का स्टिकर देखने को मिलेगा। और ऐसी बहुत सारी वीडियो मैं आगे भी लाने वाला हूँ, तो प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे अगर आपको वीडियो देख के हुआ या कुछ भी मेरे से छूट गया है इन फ्यूचर अगर आप देख रहे हो तो आप इंस्टा पे मुझे रीच आउट कर लीजिए, मेरा यूज़र नेम डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या तो स्क्रीन पर भी, भी देख रहे होंगे आप, तो आप मुझे इंस्टा पे रीच आउट कर लीजिए, वहाँ पे मुझे डी एम कीजिए, डेफिनेटली मैं आपको रिप्लाई दूंगा। तो फाइनली पॉजिटिव बात करने के साथ मैं बाय बाय कह रहा हूँ, टाटा, सी यू.